jay hind, jay Bharat। मैं रामकुमार आपका अपने परिवार Eklavya Ramkumar में आप सब भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया बच्चों कक्षा 10th की हिंदी, जिसमें कि आज मैं आपको सिखाऊंगा रस। क्या सीखेंगे अपन? रस सीखेंगे, जो कि पेपर में 2 नंबर के आते हैं। अगर आप अच्छे से इसको याद कर लेते हैं तो आपके 2 नंबर पक्के हो जाते हैं। ठीक है, तो पहला रस का नाम है हास्य रस। हास्य का मतलब होता है हंसी। किसी व्यक्ति को देखकर वेशभूषा, आकार, वाणी, उसकी कोई बात सुनकर अपने मन में जो हंसी उत्पन्न होती है बस वही हास्य रस है। जैसे मैं हंस रहा हूँ तो ये भी हास्य रस है। देखो हास्य रस की परिभाषा क्या है? विभाव अनुभव, या तो अपन कह सकते हैं विभाव अनुभव तथा संचारी भाव के संयोग से। किससे? विभाव से, अनुभव से। किससे? विभाव अनुभव तथा संचारी के भाव के संयोग से, संयोग से यानी मिलकर, संयोग से पूर्णता प्राप्त नामक, उसके पूर्णता से प्राप्त जो हास्य नामक मनोविकार हास्य रस उत्पन्न होता है। जो हम मन में जो हृदय भाव उत्पन्न होता है उसे अपन हास्य रस कहते हैं। अगर ये परिभाषा आपको अच्छी लगती तो आप ये लिख सकते हो। किसी की विकृति, रूप, आकार, वेशभूषा, वाणी या चेष्टाओं को देखकर, किसी की विकृति या उसकी आकार, वेशभूषा, चेष्टा, बोली को देखकर, सुनकर या बोल क्या देखकर हास्य नामक मनोविकार के पुष्ट परिपुष्ट होने पर, ऐसे कहने का मतलब इसको सरल भाषा में आपको बताएं तो आप ऐसे इसको ऐसे लिख सकते हैं, किसी भी व्यक्ति की विकृति, आकृति, वेशभूषा, चेष्टा, वाणी को, चेष्टाओं चेष्टाओं को देखकर हमारे हृदय में जो हास्य नामक भाव उत्पन्न होता है उसे अपन हास्य रस कहते हैं। आप इससे अच्छे सरल सरल शब्दों में लिख सकते हो। आप ऐसे लिख सकते हो, किसी विकृति, आकार, वेशभूषा, वाणी और चेष्टाओं को देखकर हमारे हृदय में हास्य नामक जी छोड़कर हास्य नामक स्थायी भाव उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहते हैं। इतने को छोड़ दो, इससे लिख दो, खत्म क्यों, सिंपल भाषा जैसा आपको उचित लगे। ठीक, उदाहरण इसका क्या, शीश पर गंगा से। भाई साहब जिसको सुनने पर हंसी आए कर शीश पर गंगा, बात शंकर जी की, और शंकर जी को आपने देखा उनके गंगा पर बैठी रहती, तो वही बात हो रही कि शीश पर गंगा से भुजनी भुजंगा, भुजनी भी हंसे और भुजंगा भी हंसे। ठीक है, और हासी को दंगा भाव, नंगा के ब्याह में हास का क्या होगा, दंगा होगा, ऐसे नंगा के ब्याह। तो बात श्री उसकी हो रही किसकी, शंकर जी की, जब उनका विवाह होने जा रहा था, जब की इनकी बात है, उनका विवाह हो रहा था, ठीक है, तब का जो उदाहरण लिया गया है जिसको सुनकर हमारे मन में क्या है, हंसी उत्पन्न हो रही है। ठीक है, क्या हो रही है उत्पन्न, हंसी उत्पन्न हो रही है। क्या हो रही है, हंसी उत्पन्न हो रही है। तो ये हास्य रस है। ठीक है, अब लास्ट अपना जो रह गया वो कौन सा रहेगा, एक करुण रस की ओर चलते हैं। ठीक बच्चों, अब अपने दूसरे रस की बात कर लेते हैं जिसका नाम है करुण रस। क्या है बच्चा, करुण रस। देखो करुण रस क्या कहता है, परिभाषा इसकी 1 2 दो परिभाषा है। पहली परिभाषा क्या है कि शोक नामक स्थायी भाव, जो शोक नामक स्थायी भाव होता है वो विभाव, अनुभव तथा संचारी, विभाव, अनुभव तथा संचारी भाव के संयोग से, भाई भाव के किससे, विभाव के, अनुभव के तथा संचारी के संयोग से, संयोग से करुण रस की क्या होती है, निष्पत्ति होती है। सिंपल डेफिनेशन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि शोक नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभव तथा संचारी भाव के संयोग से करुण रस की निष्पत्ति होती है। अगर वो अच्छी नहीं लगे तो ये वाली देख लो कि प्रिय वस्तु, भाई साहब कोई अपनी प्रिय वस्तु रहती, मान लो मेरी प्रिय वस्तु बंदूक है AK47, अगर वो टूट गई तो मुझे बहुत दुख होगा। क्या होगा, दुख होगा, होगा कि नहीं होगा। प्रिय वस्तु तथा व्यक्ति के नाश, यदि प्रिय वस्तु टूट जाए या व्यक्ति का नाश हो जाए, कोई ऊपर चला जाए तो दुख होता है। तो नाश या अनिष्टा से हृदय में उत्पन्न, या अनिष्टा से कोई दुख पहुंचा उससे उत्पन्न आनंद, जो उससे उत्पन्न जो हमारे हृदय में भाव उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं बच्चा, क्षोभ, दर्द होता है, तो उससे क्या होती है, करुण रस की निष्पत्ति। जैसे देखा हो कई बच्चे परेशान हो जाते हैं, हमारा ट्रैक्टर पंचर हो गया, हमारी साइकिल पंचर हो गई, तो दर्द होता है, किसी किसी को नहीं होता लेकिन किसी किसी को होता होगा, ठीक है बच्चा। तो उसको छोड़ो। करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, अच्छा शोक होता है। करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, शोक होता है। ये इसका उदाहरण है बहुत सारा कि मणि खोए भुजंग सी जननी, ये बात जब की है, जब महाभारत चल रही थी, महाभारत में बताई कि जब वो अंधे अंधे थे वो माता पिता, तो वो क्या मणि खोए भुजंग सी जननी फंसा पटक रही थी, जैसे मणि नहीं खो जाती है ना नागिन की मणि, तो फंसा पटकती, तो उसी प्रकार जो अंधे वो थे तो वही अपना शीश पटक पटक के धह धह कर रही थी, ठीक, तो फंसा पटक रही थी शीश, अंधी आज बना कर, वो कह रहा है अंधी तुमने आज मुझको बना दिया, हे प्रभु तुमने मुझे क्या बना दिया, अंधी बना दिया, मैं देख भी नहीं पा रही हूँ, जो युद्ध हो रहा है उसमें मेरे बच्चे क्या हो रहे हैं, समाप्त हो जाए, खत्म होते जा रहे हैं, मैं उनको देख भी नहीं पा रही हूँ। कि मणि खोए भुजंग सी जननी फंसा पटक रही थी शीश, और अंधी आज बनाकर मुझको, अंधी आज तुमने मुझको बनाकर किया न्याय तुमने जगदीश, ये तुमने कोई न्याय नहीं किया जगदीश, ये भगवान तुमने मुझे क्या किया, अंधी बनाकर तुमने क्या किया, ये अन्याय किया है, ठीक है बच्चा। तो आशा करता हूँ आपको क्या होंगे बच्चे समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ बहुत अच्छे से आप सीखेंगे, इसमें क्या दो नंबर, ठीक है बच्चों। तो आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। इसका आप क्या कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है बच्चा। तो इससे आपके दो नंबर पक्के हो चुके हैं, ठीक है बच्चा। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कहीं भी कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें जिसका नाम है Eklavya Ramkumar, तो उसको ज्वाइन करें और अच्छी अच्छी सफलताओं के लिए हमसे जुड़े रहें। आप सब बता लेता हूँ, जय हिंद जय भारत।